बट उससे पहले वीडियो को डबल टैप करके स्किप स्किप करके मत देखना, ठीक है? पूरा देखो, अच्छी तरीके से देखो, अच्छी तरीके से समझो, क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस होने वाला है। अगर आपको कुछ आइडिया नहीं है कैसे क्या वर्क करता है, ठीक है? सो इस वजह से पूरी वीडियो देखना, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन ध्यान से देखो। एंड उसके बाद जो है कमेंट सेक्शन में आना अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो राइट अवे कमेंट सेक्शन में भाई ये कैसे किया ऐसे पूछने मत आ जाना, ठीक है? अम्मा बहन पे आ जाओ।
माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा, मैं इनकी इनकी अम्मा बहन पे आ जाऊंगा।
What is going on everybody, welcome back guys to the channel. And ये वीडियो में जो है गाइस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि gta 5 को कैसे अपने मोबाइल में इंस्टॉल करते हैं, ठीक है? तो कल जो है गाइस मैंने एक वीडियो डाली अपने S23 अल्ट्रा पे गेम प्ले मैं इसमें इंस्टॉल किया है gta 5 एंड ये मैं कुछ रिप ऑफ की, you know, ये कुछ क्लाउड gaming, कुछ स्क्रीन मिररिंग, कुछ नहीं बताने वाला हूँ। लेजिट gta 5 एक सौ बीस जी बी या फिर सौ जी बी के आसपास वाला लेजिट गेम आप जो है आप अपने मोबाइल में कैसे डाउनलोड कर सकते हो, कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, वो मैं बताने वाला हूँ, ठीक है? तो वीडियो को जो है जरूर लाइक कर देना अगर आपको वीडियो पसंद आती है। एंड अगर आप कहीं पर स्टक हो जाते हो कमेंट सेक्शन में आ जाना, मैं आपको ट्राई करूंगा जितना हो सके उतना हेल्प करने की। बट उससे पहले वीडियो को डबल टैप करके स्किप स्किप करके मत देखना, ठीक है? पूरा देखो, अच्छी तरीके से देखो, अच्छी तरीके से समझो, क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस होने वाला है। अगर आपको कुछ आइडिया नहीं है कैसे क्या वर्क करता है, ठीक है? सो इस वजह से पूरी वीडियो देखना, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी लेकिन ध्यान से देखो। एंड उसके बाद जो है कमेंट सेक्शन में आना अगर कुछ समझ में नहीं आता है तो राइट अवे कमेंट सेक्शन में भाई ये कैसे किया ऐसे पूछने मत आ जाना, ठीक है? अम्मा बहन पे आ जाओ, <laughs> जस्ट जोकिंग। लेकिन टू बी ऑनेस्ट वीडियो को जो है पूरी तरीके से ध्यान से देखना, ठीक है? तो अभी जो है वीडियो के अंदर बढ़ते हैं। एंड मैंने जो है अभी स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए शो टच भी ऑप्शन ऑन रखा है, तो आपको जो है पता चल जाएगा। तो वेरी फर्स्ट ऑफ ऑल जो है आपको यहाँ पे ये तीन ऐप्स की जरूरत पड़ने वाली है, ठीक है? Termux X eleven, input bridge and उसके बाद जो है ये टर्मक्स, ठीक है? तो ये तीन ऐप्स की आपको जरूरत पड़ेगी। मैं जो है डिस्क्रिप्शन में इनके सबके लिंक्स देने वाला हूँ, सब चीजें जो है आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ, ठीक है? जीटीए की भी आपको मैं लिंक दूंगा। अभी जीटीए का भी मैं आपको सीन बताता हूँ, अगर आपके पास गेम ऑलरेडी है मैं आपको बताऊंगा कौन सा वाला आपको गेम चाहिए, ठीक है? सो वीडियो को जो है ध्यान से देखना एंड मैं जो भी बोल रहा हूँ ध्यान से सुनना, ठीक है? तो ये आपको तीन ऐप्स की जरूरत पड़ेगी, ये तीन एपीके डाउनलोड कर लेना, ठीक है? ज्यादा बड़े नहीं है। टर्मक्स जो है ये सौ एमबी के आसपास है, input bridge and Termux X eleven जो है वो छोटे फाइल्स है, आई थिंक सात आठ एमबी के फाइल्स है। सो ये तीन एप्लीकेशन आपको लगेंगे, ये तीनों इंस्टॉल कर लेना। एंड अभी जो है गाइस बढ़ते हैं हम प्रोसीजर के अंदर, ठीक है? बट सबसे पहले जो है गाइस gta 5 को आप अपने मोबाइल में लाओ, ठीक है? अभी वो कैसे लाओ, अगर आपके पास जो है गाइस आपके पीसी में gta 5 यहाँ पे है, ठीक है, अगर आपने एपिक गेम से लिया है, रॉकस्टार गेम लॉन्चर से लिया है, स्टीम से लिया है, सो सैडली जो है गाइस वो यहाँ पे वर्जन चलेंगे नहीं, ठीक है? आपको जो है वैसा वाला वर्जन चाहिए जीटीए का, you know थोड़ा टूटा हुआ वर्जन चाहिए इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो। तो इसलिए मैंने कहा कि आपको उसकी लिंक भी जो है कि डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बट मैं आपको एक चीज सजेस्ट करूंगा कि आइए जो भी प्रोसीजर है ना ये आप अपने पीसी में करना, ठीक है? क्योंकि आपको जो है वो गेम इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है? आप, आपको सेटअप रन करो एंड पूरा गेम अच्छी तरीके से इंस्टॉल करो अपने पीसी में। एंड जो पीसी में फोल्डर बनेगा जीटीए का, जैसे कि अगर मैं यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज में जाता हूँ एंड आपके मोबाइल में जो है गैस आपको वो डाउनलोड फोल्डर में मूव करनी है फाइल, ठीक है? तो डाउनलोड में अगर मैं जाता हूँ, यहाँ पे जैसे देख रहे हो गैस gta 5 का ये फोल्डर है जो मैंने अपने पीसी से मोबाइल में ये डाउनलोड फोल्डर में डाला। अगर मैं आपको इसकी साइज़ बताऊँ 123 जीबी, ठीक है। अब यहाँ पे जो है गाइस आप काट छाट कर सकते हो, ठीक है। मैंने जो है गाइस अभी इसके बाद मैंने अपने आर ओ जी पे अत्याचार किया एंड भाई मुझे नहीं करना चाहिए था यार, जो आर ओ जी तपा है ना भाई, एंड गेम चला भी नहीं ठीक से, तो ये आर ओ जी पे कुछ ज़्यादा अत्याचार कर दिया। बट यहाँ पे जो है गाइस अभी जैसे देख रहे हो एक सौ तेईस जी बी है, ठीक है। अगर आपके पास स्टोरेज की कोई चिंता नहीं है आप कर लो, लेकिन आपके डिवाइस में स्टोरेज नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, आप अपने पीसी में ही, मैं अभी आपको यहाँ पे भी और रेफरेंस के लिए दिखा देता हूँ, आप अपने पीसी में ही अपडेट सेक्शन में जाना, एक्स सिक्सटी फोर, एंड ये जो डी एल सी के जो पैक्स है ना आप सब भी डिलीट कर सकते हो, सबका मुझे पता नहीं, लेकिन अगर आपको कट टू कट स्टोरेज चाहिए तो आप जो है गाइस इसमें से कुछ कुछ डी एल सी पैक्स डिलीट कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि इसका कुछ काम है नहीं। अगर आपको मोबाइल में जी टी ए फाइव खेलना है तो डी एल सी पैक का ये कुछ काम करता नहीं है इतना, तो आप जो है गाइस कुछ गिने चुने यहाँ पे डिलीट कर सकते हो। मैं आपको रेफरेंस के लिए यहाँ पे जो है गाइस ये कुछ सिलेक्ट कर लेते हैं, move to recycle bin, and इसके बाद जो है गाइस यहाँ पे रिसाइकल बिन में से भी जो है मैं एम्प्टी कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी जो है गाइस मैंने कुछ डीएलसी पैक्स यहाँ पे जीटीए फोल्डर में से डिलीट किए। सो गाइस अभी आप जैसे देख रहे हो गाइस ये जो है 123 से लेके जो है गाइस मैंने एक सौ छह जीबी पे लाया, ठीक है। तो अभी भी जो है गाइस गेम रन होगा, मैंने कुछ डीएलसी पैक डिलीट मारे, तो ऐसे ही जो है गाइस आपको जुगाड़ कर सकते हो। अगर आपके मोबाइल में इतनी स्टोरेज नहीं है, you know दस बारह जीबी आपको कहीं पे मैनिपुलेट करने, तो आप जो है गाइस वो डीएलसी पैक में से कुछ डिलीट कर सकते हो। तो अभी जो है गाइस ये आपने कर दिया, ठीक है। सो पीसी में से जो है गाइस आप फोल्डर ये डाउनलोड्स में डाल दो, ठीक है। सो अभी जो है गाइस आपके मोबाइल में लेजिट कॉपी है you know GTA की, GTA 5 का फोल्डर है। तो अभी आपको क्या करना है, टर्मक्स ओपन करना, ठीक है। अभी टर्मक्स आप जैसे ही ओपन करते हो ये जो है गाइस आपके सामने ये यूआई आएगा, ठीक है। अभी यहाँ पे जो है गाइस आपको कुछ नहीं करना है ज्यादा। सबसे पहली बात, अगर मैन्युअली भी आप कर दो, लेकिन ऐप भी जो है गाइस बाद में पूछ ही लेता है, लेकिन सेफर साइड के लिए टर्मक्स में ऐप इन्फो में जाना एंड परमिशन में जो है गाइस सब परमिशन देना, ठीक है। फाइल्स की, म्यूजिक, नोटिफिकेशन सब परमिशन दे देना एंड इसके बाद टर्मक्स ओपन करो एंड यहाँ पे जो है गाइस आपको ये कोड एक पेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। ये कोड जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ऐसे के ऐसे कोड ये जो है ये टर्मक्स में कॉपी पेस्ट करो एंड एंटर दबा देना। तो मैंने जो है वो ऑलरेडी कर दिया था, तो मैं जो है वो प्रोसीजर नहीं करूंगा। अभी मेक श्योर कि आप जो होगा इस वीपीएन कनेक्ट करके ये प्रोसीजर कर रहे हो, कर क्योंकि यहाँ पे जो है कुछ डाउनलोड वगैरह फाइल्स करने होते हैं तो एंड पता नहीं विदाउट वीपीएन भाई इंडिया में यार चलता ही नहीं है यार, सब कुछ नहीं चलता। वीपीएन कनेक्ट करो एंड इसके बाद जो है वो कोड अप्लाई करके एंटर दबा देना, ठीक है। एक बार जो है सब कुछ हो गया उसके बाद जो है गाइस आप यहाँ पे वो मोबॉक्स का इम्यूलेटर को ट्रिगर करा सकते हो। अभी वो कैसे करना है, एक बार आपने वो कर दिया, एक बार वो सब प्रोसीजर हो गया, आपको वहाँ पे वो लिखा आएगा you know जब प्रोसीजर कंप्लीट होता है कि टाइप मोबॉक्स करके, ठीक है। सो तभी जो है गाइस आपको यहाँ पे मोबॉक्स लिखना है, M O B O X small में, एंड यहाँ पे जो है गाइस एंटर दबा देना। अभी जैसे ही आप एंटर दबाओगे यहाँ पे जो है गाइस ये प्रोसीजर होगी सिंकिंग पैकेजेस एंड यहाँ पे जो है गाइस ये यूआई ओपन होगा। अब ये अगर आपके मोबाइल में ये यूआई ओपन नहीं होता, समझ जाना नहीं होने वाला है, ठीक है, नहीं चलने वाला है भाई, ये इमुलेटर काम ही नहीं करेगा, ठीक है। उसका रीज़न यही हो सकता है कि वो सपोर्टेड नहीं है, आपका डिवाइस बहुत ही बहुत ही लो परफॉर्मेंस वाला है, तो आपको जो है ये स्क्रीन नहीं दिखाएगा, ठीक है। अभी जैसे ही आप यहाँ पे आ जाते हो, अभी मैं आपको सेटिंग्स बता देता हूँ जो यहाँ पे जीटीए में काम आएंगे, ठीक है। सबसे पहले जो है गाइस आप यहाँ पे ये बटन से you know trigger करा सकते हो, ये सब चीज़ें कर सकते हो, ये स्क्रीन टच भी है, आप वो भी कर सकते हो। सेटिंग्स में जाना, ओके दबा देना एंड यहाँ पे जो है पहली वाली जो सेटिंग है डायनामिक सेटिंग, ओके दबा देना। अभी इसके अंदर जो है गाइस आप पूरा खेल कर सकते हो परफॉर्मेंस सेट का, you know stability set का। तो यहाँ पे जो मैं आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन दूंगा वो है गाइस 45, ठीक है। ये पूरा पढ़ लो, चाहिए तो आप, आप खुद भी थोड़ा नॉलेज ज्ञान कर लो, बटेर लो, रादर देन मैं जो बोल रहा हूँ वही बस आप अप्लाई करना। सो यहाँ पे जो बेस्ट सेटिंग है वो है यहाँ पे 45, ठीक है, जिसका मतलब होता है ये वाला 4 परफॉर्मेंस एंड इसके बाद जो है गाइस 5 जो कि इंप्रूव परफॉर्मेंस अ लॉट। तो 4 और 5 का कॉम्बिनेशन करके 45 लिख देना। यहाँ पे मैं फिर से देख देता हूँ 45, एंटर दबा देना एंड यहाँ पे ऊपर जो है गाइस करंट कॉन्फ़िगरेशन में 45 नंबर आएगा, जिसका मतलब होता है वो अप्लाई हो गया। तो जब आप ये करोगे उसके बाद एंटर दबा देना, बैक स्क्रीन पे आ जाओगे, उसके बाद कैंसिल दबाना, बैक स्क्रीन पे आ जाओगे एंड अभी जो है गाइस यहाँ पे स्टार्ट वाइन पे ही you know selected है तो ओके दबा देना एंड जैसे ही ओके दबाओगे तो थोड़ा समय दो, यहाँ पे जो है गाइस अभी जो टर्मक्स एक्स इलेवन है वो यहाँ पे स्टार्ट होगा। अभी ऐसी भी आपको प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है, कुछ नहीं करना है। और इसके बाद यहाँ पे फिर से टर्मक्स में जाना, 1 दबाना स्टॉप करने के लिए, फिर से ये स्क्रीन आएगी, फिर से स्टार्ट वाइन पे ओके दबा देना, तो you know थोड़ा वो रीस्टार्ट हो जाएगा। एंड अभी जो है, अभी अगर मैं आपको दिखाऊं देयर it is, तो अभी जो है ये प्रॉपर यूआई ओपन हो चुका है। अब फिलहाल के टाइम में ऐसे ही रखते हैं एंड इसके अंदर भी जो है गाइस आपको मेजर सेटिंग्स करने पड़ते हैं, ठीक है। अभी जैसे ये ओपन हो जाता है, अब जो है नोटिफिकेशन डाउन करके टर्मक्स एक्स इलेवन यहाँ पे ये ओपन करना एंड यहाँ पे प्रेफरेंस करके आएगा, ठीक है। अभी प्रेफरेंस में जो है गाइस यहाँ पे ये सेटिंग्स भी ध्यान से देखना। यहाँ पे जो है डिस्प्ले रेजोल्यूशन मोड जो है गाइस एग्जैक्ट पे रखना एंड डिस्प्ले रेजोल्यूशन 1280 बाई 720, ठीक है, ये सेट करना। यहाँ पे जो है गाइस यही डेवलपर्स ज़्यादा प्रेफर करते हैं, अगर आप ये रेजोल्यूशन रखते हो ज़्यादा क्रैश वगैरह नहीं होगा, अच्छा परफॉर्मेंस देगा। एंड उसके बाद जो है गाइस यहाँ पे स्ट्रेच टू फिट डिस्प्ले ये ऑन करना, उसके बाद reseat screen while soft screen is open ये भी ऑन कर देना, और नीचे जाना full screen on device display ये ऑन करना, ये वाला ऑप्शन, ठीक है। और अगर मैं नीचे जाता हूँ तो यहाँ पे शो एडिशनल कीबोर्ड ये बंद कर देना, ये आपने कर दिया, बैक दबा दो एंड उसके बाद जो है आपको ये यूआई देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी इसके अंदर भी जो है जैसे ही आप ये स्क्रीन पे आते हो और भी आपको सेटिंग्स करने पड़ते हैं। यहाँ पे जो है आप अपने टच स्क्रीन से ये ऑपरेट कर सकते हो। स्टार्ट में जाना एंड इसके बाद यहाँ पे इंस्टॉल में ये जो पहला ऑप्शन देख रहे हो इसके अंदर जो है गाइस अभी मुझे डिटेल में नहीं पता गाइस, ठीक है, तो मैं आपको एग्जैक्ट नहीं कहूंगा कि ये क्या कैसे काम करता है, लेकिन GTA 5 के लिए जो है गाइस आपको ये सेटिंग्स करने पड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये वाला डी एक्स V K async 1.10.3 ये दबाना एंड ये जो है ये ड्राइवर्स वगैरह इंस्टॉल करना, ठीक है। ये कर दिया। उसके बाद एक सेकंड चीज होती है इंस्टॉल पे फिर से जाना एंड उसके बाद जो है ये टर्निप वर्जन 4, ठीक है, जिंक वर्जन 4 ये वाला इंस्टॉल करना। अभी जो टर्निक वाला है वो शायद से स्नैपड्रैगन्स के लिए है एंड नीचे जो आप देख रहे हो मैसा वगैरह तो वो I think बाकी के अदर प्रोसेस के लिए है, जैसे कि डायमेंसिटी वगैरह पकड़ लो तो आपका जो डिवाइस है उसके हिसाब से जो है ये सेट करना। लेकिन अपना जो है ये स्नैपड्रैगन वाला है स्नैपड्रैगन एट जेन टू, तो यहाँ पे जो है ये जिंक वी फोर जो है वो मैं यहाँ पे इंस्टॉल करूंगा। तो यहाँ पे इंस्टॉल हो रहा है एंड अभी जो है आप लैंडस्केप में जा सकते हो एंड अभी जो है आपकी प्रोफाइल राइट अवे ऐसी होगी, ठीक है, सी डी ई जेड दिखा रहा होगा। तो आपको जो है डी में जाना है एंड डी में एक सेकंड कंप्यूटर में जाता हूँ, मैंने गलती से ई दबा दिया। So let's go back to computer and D में जाते हैं, डबल क्लिक करोगे तो डबल क्लिक होगा एंड यहाँ पे जैसे देख रहे हो आपको वो फोल्डर देखने को मिलेगा, ठीक है, जी टी ए फाइव का जो आपने पीसी से मोबाइल में कॉपी मारा। तो यहाँ पे जो है जी टी ए फाइव में जाना एंड उसके बाद ये पूरा फोल्डर है, आप देख सकते हो पूरा अपडेट वगैरह D L C B L C सबका दिखा रहा है। एंड यहाँ पे जो है आपको ये फाइल रन करनी पड़ेगी G T A five dot E X E, ठीक है। यहाँ पे जो है डबल क्लिक कर देना एंड थोड़ा वेट करना, थोड़ा वेट करना, ये फटाक से जो है G T A five boot up नहीं करेगा। It depends upon your device कि आपका डिवाइस कैसा है, कैसा परफॉर्मेंस दे रहा है। एंड यहाँ पे जैसे देख रहे हो it's not fake guys, it's not fake. <laughs> G T A five जो है गाइस यहाँ पे अपने मोबाइल में ऑन हो चुका है, ठीक है। अभी यहाँ पे जो है गाइस बहुत जल्दी ये ओपन हुआ क्योंकि ऑफकोर्स एस ट्वेंटी थ्री ultra है, फ्लैगशिप डिवाइस है, इसकी स्टोरेज, इसकी रैम, उसके बाद स्टोरेज की स्पीड फास्ट है, तो इस वजह से ज़्यादा जल्दी लोड हुआ। लेकिन अगर आपका डिवाइस थोड़ा आउटडेटेड है समय लेगा, ठीक है, तो शांति रखो, गेम काफ़ी हैवी है। एंड जैसे ही जो है गाइस आप इसमें कनेक्ट हो जाते हो, फिर से जो है गाइस बैक स्क्रीन जाना एंड अभी जो है गाइस मैंने आपको बताया था ना तीन ऐप की जरूरत पड़ेगी, तो अभी जो है गाइस ये थर्ड ऐप का कमाल आता है जो कि इनपुट ब्रिज है, ये ओपन कर देना। ये ओपन करने के बाद जो है गाइस फिर से जी टी ए फाइव में चले जाना एंड अभी जो है गाइस आप देख सकते हो टॉप राइट में सेटिंग्स का बटन आया, ठीक है। अभी ये जब आप दबाओगे तो आपको जो है गाइस यहाँ पे जैसे देख रहे हो मैंने ऑलरेडी सेट कर दिया है, तो मुझे जो है गाइस ये पूरा जो है यूआई दिखा रहा है। लेकिन अगर आपको जो है गाइस ये फिर से कस्टम सेट करना है तो फिर से उस गियर पे दबा देना एंड उसके बाद जो है गाइस यहाँ पे सेटिंग्स का जो बटन है ये जैसे ये दबाओगे तो यहाँ पे जो है ये पूरा यूआई आएगा, ये बटन लेआउट सेट करने का, ठीक है। अब ये भी जो है गाइस बहुत लंबा प्रोसीजर है, तो ये मैं आपको शॉर्ट में बताऊंगा। जहाँ पे भी आपको चाहिए, यहाँ पे चाहिए तो यहाँ पे बटन दबा देना, यहाँ पे बटन दबा देना एंड इसके बाद क्रिएट कंट्रोल एलिमेंट एंड इसके बाद जो भी आपको बटन यहाँ पे चाहिए कीबोर्ड का या फिर माउस का चाहिए तो you know तो you know left वाला बटन या फिर जो है या फिर नीचे वाला बटन दबा के जो है आप उसको राइट में कन्वर्ट कर सकते हो, या फिर अगर आपको कीबोर्ड का कोई बाइंडिंग चाहिए तो आप वो कर सकते हो, ओपेसिटी सिलेक्ट कर सकते हो एंड उसके बाद जो है गैस यहाँ पे की कोड में आपको जो है गैस वो कौन सा बटन सेट करना है तो आप वो भी कर सकते हो। तो टैब I think मैंने सेट नहीं किया तो टैप कर देते हैं रेफरेंस पर्पज के लिए एंड मैं फिर से मूव करा के यहाँ पे वो सेट करा सकता हूँ, ठीक है। अभी अगर आपको जॉयस्टिक वाला चाहिए, you know ये वाला बटन चाहिए या फिर ये वाला बटन चाहिए तो यहाँ पे जो है गैस ये वाला अलग है, ठीक है। तो आपको ये ड्रॉप डाउन मेनू में जाके अगर आप स्टिक करते हो तो ये वाला स्टिक आएगा। अगर आपको ये ऐसे बटन चाहिए तो आपको जो है गाइस यहाँ पे क्रॉस दबाना पड़ेगा। तो अभी जैसे देख रहे हो ये क्रॉस आ गया, ठीक है। एंड वो क्रॉस के भी बटन्स जो है आप यहाँ पे इसके अंदर वो सेट कर सकते हो, अप एंड डाउन जो भी आप चाहिए। तो हम जो है गाइस यहाँ पे चले जाते हैं फिर से स्टिक के ऊपर एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सेव व्यू का कुछ बटन नहीं आएगा, जो आप सेटिंग कर रहे हो वो सेव हो रही है। एक बार आपने कर दिया, एग्जिट बटन दबा देना एंड इसके बाद जो है गाइस आप अपना फिर से वो गेम ओपन कर सकते हो। एंड वो बटन लाने के लिए फिर से एक बार वो सेटिंग दबा देना। एंड अभी जो है अगर मैं ये बटन से ऑपरेट करूँ तो जैसे देख रहे हो स्टोरी में चला गया एंड एंटर का भी सेट कर दिया, तो एंटर जैसे ही मैंने दबा दिया अभी जो है गाइस ये गेम लोड हो रहा है। अब तो गाइस ये फुल प्रोसीजर है यहाँ पे GTA 5 install करने की। वीडियो डेफिनेटली आई थिंक 19 मिनट हो गए तो वीडियो लेंदी होगी थोड़ी, but I think it will be worth it. I hope आपको ये सब प्रोसीजर जो है अच्छी तरीके से समझ गए हो। अगर फिर भी आप कहीं पे अटक जाते हो कमेंट सेक्शन में आ जाना। अगर गेम क्रैश होता है, अगर मोबॉक्स क्रैश होता है, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। इट मीन्स कि आपका डिवाइस यहाँ पे कंपैटिबल नहीं है, या फिर अगर आपको लगता है कि नहीं भाई मेरा अच्छा खासा डिवाइस है तो थोड़ा सेटिंग्स में ट्वीक करो, you know जैसे मैंने आपको दिखाया हो प्रेफरेंस, स्क्रीन रिजोल्यूशन, एंड उसके बाद जो है शायद से आपके मोबाइल में रन हो सकता है। एंड ऐसे जो है गाइस आप यहाँ पे GTA 5 आप अपने मोबाइल में खेल सकते हो। तो do let me know आपके क्या थॉट्स है इस चीज के ऊपर। मैं जितना हो सके उतना ट्राई करूंगा आपको यहाँ पे कमेंट सेक्शन में हेल्प करने की। तो कुछ भी होगा कमेंट सेक्शन में आ जाना। एंड यहाँ पे जैसे देख रहे हो guys game has been loaded and definitely अभी मैं स्क्रीन रिकॉर्ड लाइक 20 मिनट स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो उस वजह से एफपीएस पे थोड़ा फर्क दिखेगा। बट देख सकते हो गाइस कि ये कुछ क्लोन नहीं है, कुछ रिप ऑफ नहीं है, ये ऑफिशियल GTA 5 है जो आप अपने पीसी में खेलते हो, वो जो है गाइस अभी आप अपने मोबाइल में खेल रहे हो, ठीक है। तो guys do give it like, video पसंद आई तो, एंड दैट्स इट, इतना है आज के वीडियो में। वीडियो को जो है जरूर शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, उन्हें बता दो कि भाई जीटीए खेलना पॉसिबल है अपने मोबाइल में, ठीक है। फिलहाल के टाइम में ये जस्ट एक स्टार्टिंग प्रोसेस है। एमुलेटर के डेवलपर्स भी जो है जितना हो सके उतना ट्राई कर रहे हैं और ऑप्टिमाइज करने का हर एक डिवाइसेस के लिए। एंड ज़्यादा बड़ी टीम नहीं है, आई थिंक 4-5 जन है जो इस एमुलेटर पे काम कर रहे हैं ऑप्टिमाइज करने के लिए। एंड ऑल्सो आई थिंक हर एक हफ्ते में जो है अपडेट आती है, तो शायद से परफॉर्मेंस और थोड़ा बूस्ट होता रहेगा। जो भी है, थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। मैं मिलूंगा गाइस सबसे अगले वीडियो में। Take care and bye bye. Thanks for watching. कौन सा और गेम ट्राई करना चाहिए guys, do let me know. एक और चीज़, आई थिंक ऑनलाइन गेम्स आप नहीं इतना ट्राई कर सकते, तो इट्स बेटर कि आप ऑफलाइन गेम पे ही स्टिक रहो। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, बाय बाय।